जय श्री कृष्ण। प्रिय दर्शकों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि दीपावली के दिन जो माता लक्ष्मी का पूजन किया जाता है वो किन मंत्रों के द्वारा करना चाहिए। संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय श्री कृष्ण जरूर लिखें, अथवा आपकी कोई शंका हो, कोई प्रश्न हो, आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर समाधान करूंगा। सबसे पहले एक चौकी के ऊपर लाल वस्त्र बिछा करके उस पर भगवान गणेश की स्थापना करनी चाहिए और माता लक्ष्मी की स्थापना करनी चाहिए। गणेश जी सदैव माता लक्ष्मी के दाहिनी ओर होने चाहिए। और जो भी पूजन सामग्री हैं, फल प्रसाद इत्यादि लेकर के आप पूर्वाभिमुख हो करके बैठ जाएं और दाहिने हाथ में, बाएं हाथ में जल लेकर के दाएं हाथ से अपने ऊपर छिड़कना चाहिए इस मंत्र को बोलते हुए। ओम अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थां गतोपि वा यः स्मरेत् पुंडरीकाक्षं स बाह्याभ्यंतरः शुचिः। इस मंत्र को बोल करके अपने ऊपर जल छिड़कना चाहिए। इसके बाद में बाएं हाथ में चावल लेकर के जो माता लक्ष्मी की और गणेश जी की जो प्रतिमा है उनकी प्रतिष्ठा की जाती है, प्राण प्रतिष्ठा। तो इस मंत्र को बोल बोलते हुए उनके ऊपर आप चावल छोड़ते रहें। यह मंत्र बोलें, ओम अस्यै प्राणाः प्रतिष्ठन्तु, अस्यै प्राणाः क्षरन्तु च, अस्यै देवत्वमर्चायै मामहेतिश्च कश्चन। इस मंत्र को बोल करके उनके ऊपर अक्षत छोड़ देने चाहिए। इसके बाद में सबसे पहले गणेश जी का और माता लक्ष्मी का ध्यान करना चाहिए। तो इस मंत्र से आप गणेश जी का ध्यान करें कैसे? गजाननम भूत गणादिसेवितम कपित्थजम्बू फलचारुभक्षणम उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वर पादपंकजम। इसके बाद में माता लक्ष्मी का इस मंत्र से ध्यान करना चाहिए। कैसे? यासा पद्मासनस्था विपुलकटितटी पद्मपत्रायताक्षी गंभीरा वर्तनाभिस्तनभरनमिता शुभ्रवस्त्रोत्तरीया या लक्ष्मीर्दिव्यरूपैर्मणिगणखचितैः स्नापिता हेमकुम्भैः सा नित्यं पद्महस्ता मम वसतु गृहे सर्वमांगल्ययुक्ता। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्यां नमः। ध्यानार्थे पुष्पाणि समर्पयामि। गणेश जी पर और माता लक्ष्मी पर पुष्प छोड़ देना चाहिए। इसके बाद में चार बार आपको जल छोड़ना चाहिए एक कटोरी के अंदर। जैसे हम भगवान को किसी भी घर में अतिथि आता तो उसको स्नान कराया जाता है, तो चार प्रकार चार बार जल छोड़ें। पाद्य, अर्घ्य, आचमन और स्नान के निमित्त चार बार जल छोड़ दें। इसके बाद में आपको पंचामृत से स्नान कराना चाहिए। अगर मूर्ति किसी धातु की है तो स्नान कराना चाहिए, अन्यथा आप वो पंचामृत किसी पात्र में उनके निमित्त छोड़ सकते हैं। इस मंत्र को बोलते हुए कैसे बोलेंगे? पयोदधि घृतं चैव मधु शर्करयान्वितं पंचामृतं मया नीतं स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। या इस मंत्र को भी बोल सकते हैं। ॐ पंचनद्याः सारस्वती मापीयन्ति ससरोतसाः सारस्वती तु पंचधा स्वदेशे भावत्सरित। ॐ लक्ष्मी गणपतिभ्यां नमः। पंचामृत स्नानं समर्पयामि। पंचामृत स्नानान्ते शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि। इसके बाद में शुद्ध जल से स्नान कराएं। शुद्ध जल से स्नान कराने के बाद में सबसे पहले वस्त्र, आपके पास अच्छे अच्छे वस्त्रों वो भगवान गणेश जी को और माता लक्ष्मी को पहनाएं। वस्त्र नहीं हो तो कलावा मोली लेकर के आप उनके द्वारा वस्त्र पहना दें। यह मंत्र बोलते हुए कैसे? शीतवातोष्ण संत्राणम लज्जाया रक्षणं परम देहालंकरणं वस्त्र मतः शांतिं प्रयच्छ मे। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्यां नमः। वस्त्रं समर्पयामि। आचमनीयं जलं समर्पयामि। एक आचमनी जल छोड़ दे। इसके बाद में एक कांस्य के पात्र में मधुपर्क जो होता है वो भगवान को अर्पित करें। कैसे? कांस्ये कांस्येन पिहितो दधि मध्वाज्य संयुतः मधुपर्को मया नीतः पूजार्थं प्रतिगृह्यताम्। ॐ लक्ष्मी गणपतिभ्यां नमः। मधुपर्कं समर्पयामि। आचमनीयं जलं समर्पयामि। एक आचमनी जल छोड़ दें। इसके बाद में आपके पास जो भी श्रृंगार की सामग्री हो, आभूषण हो माता लक्ष्मी के लिए, तो इस मंत्र को बोल करके आभूषण अर्पित करें। कैसे?
रत्न कंकण वैदूर्य मुक्ताहारादिकानि च सुप्रसन्न मनसा दत्तानि स्वीकुरुष्व भोः। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्यां नमः। नानाविधानि कुंडल कटकादीनि आभूषणानि समर्पयामि। इसके बाद में तिलक लगाएं चंदन से, कुमकुम से माता लक्ष्मी को और गणेश जी को। इस मंत्र को बोल करके गंधम कर्पूर संयुतम दिव्यम चंदनमुत्तमम विलेपनम सुरश्रेष्ठ प्रीत्यर्थम प्रतिगृह्यताम। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्याम नमः गंधम समर्पयामि। इसके बाद में सिंदूर जो होता है, सिंदूर चढ़ाएं इस मंत्र को बोल करके। सिंदूरम शोभनम रक्तम सौभाग्यम सुखवर्धनम शुभदम कामदम चैव सिंदूरम प्रतिगृह्यताम। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्याम नमः सिंदूरम समर्पयामि। इसके बाद में पुष्प जो है, पुष्पमाला है, वो भी गणपति और लक्ष्मी जी को अर्पण करें। कैसे? दिव्य गंध समायुक्त मलाप महापरिमलाद्भुतम गंधद्रव्यमिदं भक्त्या दत्तं वै प्रतिगृह्यताम। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्याम नमः सुगंधित पुष्पम समर्पयामि। पुष्प चढ़ाएं। इसके बाद में अक्षत, अक्षत चढ़ाएं इस मंत्र को बोलते हुए। अक्षताश्च सुरश्रेष्ठ कुंकुमाक्ताः सुशोभिताः मया निवेदिता भक्त्या गृहाण परमेश्वर। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्याम नमः अक्षतान समर्पयामि। इसके बाद में दुर्वा चढ़ाएं गणेश जी को और लक्ष्मी जी को यह मंत्र बोलते हुए। दुर्वान कुरान सुहरिता नमृतान मंगल प्रदान आनीतास्तव पूजार्थम गृहाण गणनायक। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्याम नमः दुर्वान कुरान समर्पयामि। इसके बाद में कुमकुम लेकर के, रोली लेकर के और चावल मिला करके वो लाल हो जाएं और इन मंत्रों को बोल करके माता लक्ष्मी की अंग पूजा करनी चाहिए। बाएं हाथ में ले लीजिए, दाएं हाथ से छोड़ते रहिए इन मंत्रों के द्वारा। ओम चप्पलायै नमः पादौ पूजयामि, अक्षत चढ़ाएं। ओम चंचलायै नमः जानुनी पूजयामि। ओम कमलायै नमः कटिं पूजयामि।
ओम कात्यायन्यै नमः नाभिं पूजयामि। ओम जगन्मात्रे नमः जठरं पूजयामि। ओम विश्ववल्लभायै नमः वक्षस्थल स्थलं पूजयामि। ओम कमलवासिन्यै नमः हस्तौ पूजयामि। ओम पद्माननायै नमः मुखं पूजयामि। ओम कमलपत्राक्षै नमः नेत्रत्रयं पूजयामि। ओम श्रियै नमः शिरः पूजयामि। ओम महालक्ष्म्यै नमः सर्वांगं पूजयामि। इसके बाद में अष्ट सिद्धि पूजन होता है, उसका भी पूजन करें। ओम अणिमने नमः, आप चावल महालक्ष्मी के पास में चावल छोड़ दीजिए, अष्ट सिद्धि जो है। ओम अणिन्मे नमः, ओम महिमने नमः, ओम गरिम्णे नमः, ओम लगिम्ने नमः, ओम प्राप्त्यै नमः, ओम पराक्राम्यै नमः, ओम ईशितायै नमः, ओम वशितायै नमः। इसके बाद में अष्टलक्ष्मी पूजन होता है, तो अष्टलक्ष्मी का भी पूजन करें। ओम माता लक्ष्मी पे चावल छोड़ते रहें। ओम आद्यलक्ष्म्यै नमः, ओम विद्यालक्ष्म्यै नमः, ओम सौभाग्यलक्ष्म्यै नमः, ओम अमृतलक्ष्म्यै नमः, ओम कामलक्ष्म्यै नमः, ओम सत्यलक्ष्म्यै नमः, ओम भोगलक्ष्म्यै नमः, ओम योगलक्ष्म्यै नमः। इसके बाद में दीपक जो है वो माता लक्ष्मी को और गणेश जी को दिखाएं यह मंत्र बोलते हुए। ओम कारपासव कारपासवति संयुक्तं घृतयुक्तं मनोहरं तमोनाशकरं दीपं गृहाण परमेश्वर। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्याम नमः दीपं दर्शयामि। इसके बाद में हाथ धो करके माता लक्ष्मी को गणेश जी को भोग लगाएं इस मंत्र को बोल के बोल करके। शर्करा खंड खाद्यानि दधि क्षीर घृतानि च आहारं भक्ष्य भोज्यं च नैवेद्यं प्रतिगृह्यताम्। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्यां नमः नैवेद्यं निवेदयामि। निवेद्यान्ते आचमनीयं जलं समर्पयामि। इसके बाद में आचमनी जल छोड़ दें। फिर माता लक्ष्मी को गणेश जी को ऋतुफल चढ़ाएं यह मंत्र बोलते हुए। फलेन फलितं सर्वं त्रैलोक्य सचराचरं तस्मात् फलप्रदानेन पूर्णा सन्तु मनोरथाः। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्याम नमः। अखंड ऋतुफलम समर्पयामि। फल छोड़ दें। इसके बाद में पान सुपारी जो है वो माता लक्ष्मी को गणेश जी को चढ़ाएं। यह मंत्र बोलते हुए पूगी फलम महद्दिव्यम नागवल्ली दलैर्युतम एलाचूर्णादिसंयुक्तम तांबूलम प्रतिगृह्यताम। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्याम नमः। मुखवासार्थे एला लवंग एला लवंगादिभिर्युतम तांबूलम पूगीफलम च समर्पयामि। इसके बाद में माता लक्ष्मी को गणेश जी को दक्षिणा श्रद्धा के अनुसार अर्पण करें इस मंत्र को बोल करके। ओम हिरण्यगर्भगर्भस्थम हेम बीजम विभावशोः अनंत पुण्यफलद मतः शांतिं प्रयच्छ मे। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्याम नमः। दक्षिणां समर्पयामि। इसके बाद में प्रार्थना करनी चाहिए माता लक्ष्मी से और भगवान गणेश से हाथ जोड़ करके। ओम विघ्नेश्वराय वरदाय सुरप्रियाय लंबोदराय सकलाय जगद्दिताय नागाननाय श्रुतियज्ञविभूषिताय गौरीसुताय गणनाथ नमो नमस्ते। माता लक्ष्मी का ध्यान करें इस प्रकार। भवानी त्वं महालक्ष्मी सर्वकामप्रदायिनी सुपूजिता प्रसन्नाशान महालक्ष्मी नमोस्तुते। ओम लक्ष्मी गणपतिभ्याम नमः। प्रार्थना पूर्वकम नमस्कारान समर्पयामि। इस प्रकार महालक्ष्मी का पूजन हो गया और गणेश जी का पूजन हो गया। दिल्ली विनायक का भी पूजन किया जाता है तो दीवालों दीवार पर श्री गणेशाय नमः लिख करके या स्वस्तिक बना करके दिल्ली विनायक का पूजन करें। इसके बाद में दीपावली के दिन लेखनी का पूजन किया जाता है, कमल का पूजन, कलम का पूजन किया जाता है तो उसका पूजन करें। लेखनी निर्मिता पूर्वं ब्रह्मणा परमेष्ठिना लोकानां च हितार्थाय तस्मात् तां पूजयाम्यहम्। ओम लेखनिस्थायै देव्यै नमः। इसके बाद में कुबेर का पूजन किया जाता है तो कुबेर का पूजन इस प्रकार करें। आवाहयामि देवत्वं इहाया इहायाहि कृपां कुरु कोशं वर्धय नित्यं त्वं परिरक्षा सुरेश्वर। ओम कुबेराय नमः। इस मंत्र से प्रार्थना करें। धनदाय नमस्तुभ्यं निधि पद्माधिपाय च भवन्तु त्वत्प्रसादेन धनधान्यादि संपदः।
इस प्रकार पूजन करिए। इस, इसके बाद में जो आप दीपक जलाते हैं उनका पूजन करना चाहिए। दीप मालिका पूजन किस प्रकार? त्वं ज्योतिस्त्वं रविश्चंद्रो विद्युदग्निश्च तारकाः सर्वेषां ज्योतिषां ज्योतिर्दीपावल्यै नमो नमः। अक्षत पुष्प छोड़ देना चाहिए। इसके बाद में माता लक्ष्मी की आरती करनी चाहिए और श्रद्धा से भगवान गणेश जी का और माता लक्ष्मी का कीर्तन करना चाहिए। ये माता लक्ष्मी गणेश पूजन की विधि थी। कैसी लगी वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।